हेलो दोस्तों, welcome to e education channel. दोस्तों, आज जो हम Notification लेके आए हैं इसमें मल्टी प्रोफाइल Vacancy है, चाहे वो कोई भी ग्रेजुएट होल्डर हो या फिर बीटेक वाले हों या नॉन Technical हों, मेडिकल वाले भी हों या फिर आपका इंजीनियर्स जितने भी हो गए या फिर अदर आईटीआई होल्डर जितने भी हैं, राइट, वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ये अच्छा ऑर्गेनाइजेशन है, एक पीएसयू में आता है IREL, राइट। ये जो है पीएसयू के अंडर आता है और इसमें अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी है करियर बनाने का, अच्छा खासा सैलरी आपको मिलेगा, अदर अलाउंसेस भी आपको मिलेंगे इसमें। तो चलिए देखते हैं इस Notification में आप कैसे अप्लाई करेंगे, क्या एग्जामिनेशन पैटर्न होगा, क्या सिलेबस होगा, ईच एंड एवरीथिंग हम इसमें कवर करेंगे। वीडियो के लास्ट में तीन और Notification मिलेगा जो कि डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन का होगा, आप उसमें भी अप्लाई कर सकते हैं, राइट। अगर आप Telegram यूज करते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे आपको बहुत सारी अदर education से रिलेटेड चीज़ें भी मिलती हैं। देखिए यहाँ पे IREL limited, India limited में Vacancy निकली हुई है। ये एक मिनी रत्ना कंपनी है, right, public sector undertaking, atomic energy के uh, से रिलेटेड है ये कंपनी, राइट। अब जो देखिए इसमें लास्ट डेट जो है पाँच अक्टूबर तक आप अप्लाई कर सकते हैं। पंद्रह सितंबर से ये फॉर्म फिलिंग होना स्टार्ट हो चुका है दोस्तों। अभी आपके पास काफ़ी टाइम है, आप अप्लाई कर सकते हैं। अब देखते हैं इसमें eligibility criterias, number of vacancies, examination pattern, application fee, each and everything हम इसमें कवर करेंगे। यहाँ पे देखिए GraduateTrainee Finance department में इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। ऐसा नहीं कि बीकॉम वाले ही अप्लाई करेंगे, अदर कैंडिडेट का क्या कंडीशन है वो हम इसमें कवर करेंगे। तो पहले salary structure and lots of other thing देख लेते हैं। देखिए GraduateTrainee Finance में जो है Finance डिपार्टमेंट में ग्रेजुएट ट्रेनी की Vacancy है, जिसमें सात ही Vacancy है, जनरल के लिए पाँच, एससी के लिए वन, ओबीसी नॉन क्रीमीलेयर के लिए वन। जो देखिए यहाँ पे सैलरी का जो लेंथ दिया गया है जो वो है पच्चीस हज़ार से लेके चौवालीस हज़ार, बट स्टार्टिंग सैलरी जो आपको इन हैंड मिलती है वो ये बेसिक सैलरी है, पच्चीस हज़ार बेसिक सैलरी है। इसके जो आपका इन हैंड या ग्रॉस सैलरी जो बनती है वो इस पर बहुत सारे अदर चीज़ें ऐड होके मिलती हैं आपको, जो कि तीस हज़ार आठ सौ पचास रुपया प्लस आपका जो पीएफ कट के आपको ये सब चीज़ें जो है अदर मिलेंगी, लेकिन इन हैंड जो है तीस हज़ार आठ सौ पचास रुपये सैलरी आपकी इन हैंड होगी, राइट। छब्बीस मैक्सिमम एज दिया गया है। अब ये देखिए कम Vacancy है तो इसका मतलब ये नहीं कि आप अप्लाई ना करें, ज़रूर अप्लाई करें।
देखिए GraduateTrainee HR, राइट। तो ऐसा नहीं कि सिर्फ HR वाले, एमबीए वाले, ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैं आपको बताने जा रहा हूँ उसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, आप बने रहिए वीडियो में, राइट। यहाँ पे देखिए छः Vacancy है, पाँच जनरल के लिए, ओबीसी के लिए one. Diploma trainee technician technical department, इसमें देखिए Technical के लिए mining, chemical, mechanical, electrical and civil अट्ठारह Vacancy है। जनरल के लिए दस, एससी के लिए टू, एसटी के लिए वन, ओबीसी के लिए फोर, इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के लिए वन। ये जो है तीनों जो है प्रोफाइल, तीनों के लिए सैलरी सेम होगा, स्टार्टिंग तीस हज़ार आठ सौ पचास रुपये और आपका छब्बीस मैक्सिमम एज रहेगा, राइट। अब नेक्स्ट देखते हैं इसमें जूनियर Supervisor राज्यसभा में एक Vacancy है, सैलरी सेम होगी। Personal Secretary सैलरी सेम होगी, दो Vacancy है, तीस तीस एज रखा गया है, राइट। अब यहाँ पे देखिए आपका आईटीआई होल्डर के लिए बीस Vacancy है, fitter, electrician, attendant, operator, chemical plant, right. इसमें देखिए आपका बीस Vacancy है, जिसमें कि एससी के लिए थ्री, एसटी के लिए फोर, ओबीसी के लिए टू, जनरल के लिए दस और इकोनॉमिकल सेक्शन के लिए वन। आपका जो है फर्स्ट जो ईयर है वो बीस हज़ार सैलरी मिलेगा। आईटीआई के लिए अगर बीस हज़ार स्टार्टिंग सैलरी मिल रही है पर प्लस में अदर अलाउंसेस, तो बहुत अच्छा सैलरी मिल रहा है, राइट। अब यहाँ पे इंजीनियर्स भी स्टार्टिंग में जो है बीस बाईस हज़ार पे ज्वाइन करते हैं बड़ी बड़ी कंपनियों में, तो आपको अगर इतना सैलरी मिल रहा है that's good, that's very handsome salary for ITI holder. यहाँ पे देखिए इक्कीस हज़ार सेकेंड ईयर होगा एंड then फिर आपको जो है पच्चीस हज़ार के आसपास थर्ड ईयर से मिलना स्टार्ट हो जाएगा, प्लस अदर अलाउंसेस। इसमें पैंतीस मैक्सिमम एज दिया गया है। और इसमें देखिए जो इसमें जो जो सैलरी का लेंथ है सबसे ज़्यादा है, इवन जो Finance या ग्रेजुएट होल्डर या, या डिप्लोमा होल्डर है उनसे भी ज़्यादा है इसमें। इनमें देखिए आप देखिए चौवालीस हज़ार है, यहाँ पे अट्ठासी हज़ार है, तो काफ़ी ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है इन लोगों के लिए। अब यहाँ पे देखिए आप जो है Finance, तो GraduateTrainee Finance CA intermediate और सीएमए इंटरमीडिएट या graduate in commerce from recognise university, right, with fifty percent marks aggregate SC के for SC and sixty percent marks for general. तो एससी के लिए एससी कैंडिडेट जो है उनके लिए फिफ्टी परसेंट, बाकी के लिए जो है सिक्सटी परसेंट मार्क्स। जो HR में है इसमें कोई भी ग्रेजुएट होल्डर HR डिपार्टमेंट में अप्लाई कर सकता है सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ, राइट। अगर जिसका ग्रेजुएट में सिक्सटी परसेंट मार्क्स है अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी जो है आपका तीस हज़ार आठ सौ पचास रुपये starting salary plus other allowances आपको मिलेंगे। यहाँ पे देखिए आपका डिप्लोमा ट्रेनी Technical में जो है थ्री ईयर डिप्लोमा मांगा है इसमें, माइनिंग में हो, केमिकल में हो, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, सिविल, राइट। तो इसमें 50 percent marks S C S T के लिए और जनरल के लिए 60 परसेंट मार्क्स। और जूनियर Supervisor जो राज्यसभा में मास्टर डिग्री इसमें मांगा है, हिंदी जो है इसमें in Hindi with English subject, right. अगर आपका इंग्लिश से है तो हिंदी एक कंपलसरी सब्जेक्ट होना चाहिए। तो ट्रांसलेटर का होगा तो वन ईयर का इसमें एक्सपीरियंस मांगा है दोस्तों ट्रांसलेशन में, हिंदी टू इंग्लिश और इंग्लिश टू हिंदी किसी में हो तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सेक्रेटरी, Personal Secretary, इसमें जो है graduate level with English as a Hindi एक कंपलसरी सब्जेक्ट हो और 40 वर्ड पर मिनट जो है टाइपिंग स्पीड होना चाहिए। एमएस ऑफिस आपको आना चाहिए अच्छे से, राइट। और एमएस ऑफिस का क्लास भी ई education चैनल प्रोवाइड कराता है, आप वहाँ जाके देख सकते हैं। एम एस एक्सेल, वर्ड और पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन, ये तीनों का क्लास आपको मिलेगा ई education चैनल पे, राइट। इसके साथ जो है आपको आपकी इंग्लिश अच्छी होनी चाहिए, verbal communication, written communication, interpersonal skill, ये जो है आपकी अच्छी होनी चाहिए और वन ईयर का एक्सपीरियंस जो है इसमें मांगा है, राइट। अब यहाँ पे देखिए एग्जामिनेशन पैटर्न, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, जो आईटीआई होल्डर हैं उनके लिए तो एस जो एसएससी प्लस जो टेंथ के बाद आईटीआई हो, फीटर, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल जिस भी डिपार्टमेंट में हो उसमें आपका जो है आईटीआई होना चाहिए with two year experience, right. तो आपकी जो है सैलरी इतनी होगी जो बीस हज़ार स्टार्टिंग सैलरी। उसके बाद attendent ऑपरेटर केमिकल प्लांट, इसमें जो है आपका आईटीआई किया है, किया हो आपने या फिर आपने प्लस टू किया हो, केमिस्ट्री एक सब्जेक्ट होना चाहिए। जैसे आपने मैथ से किया या बायोलॉजी से तो केमिस्ट्री एक सब्जेक्ट होगा ही, तो आप डेफिनेटली अप्लाई कर सकते हैं। आईटीआई है तो दैट्स ओके, अदरवाइज अगर आपका प्लस टू है, केमिस्ट्री एक सब्जेक्ट है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, राइट, फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों एज रिलैक्सेशन जो है आपका एज तो ऑलरेडी मैंने बता दिया छब्बीस छब्बीस और पैंतीस जो है आईटीआई होल्डर के लिए और तीस जो है सेक्रेटरी और जो है आपका जो Supervisor के लिए। अब यहाँ पाँच साल का age relaxation S C S T के लिए, ओबीसी के लिए थ्री ईयर और जो जनरल कैंडिडेट हैं बट डिसेबल हैं उनके लिए दस, उसी तरह जो है ओबीसी के लिए तेरह, एस सी एस टी के लिए पंद्रह, राइट। और जो जम्मू कश्मीर के कैंडिडेट हैं उनको फाइव ईयर एक्स्ट्रा मिलेगा। तो ये है एज रिलैक्सेशन। अब देखिए इसमें मैक्सिमम एज जो है फोर्टी फाइव रखा गया है GraduateTrainee के लिए, जूनियर Supervisor के लिए थर्टी फाइव, Personal Secretary के लिए थर्टी फाइव, ट्रेडमैन के लिए जो है आपका फिफ्टी।
एप्लीकेशन फ़ी देखते हैं दोस्तों, इसमें मोड ऑफ सिलेक्शन जो है रिटन एग्जामिनेशन होगा, स्किल टेस्ट होगा, राइट। तो रिटन एग्जामिनेशन जो है आपका दो लैंग्वेज में होगा, हिंदी एंड इंग्लिश, राइट। और यहाँ पे देखिए आपका जो है रिटन एग्जामिनेशन जैसे कि आपका finance, HR, Rajya Sabha and personal secretary, तो 50 क्वेश्चन जो रहेगा आपका Technical रहेगा, Finance, HR, Supervisor और जो है Personal Secretary से रिलेटेड, और 50 क्वेश्चन जो है general knowledge, numerical ability, reasoning ability and general English से रहेगा। उसके बाद जो है Technical डिप्लोमा ट्रेनिंग का जो है उनके लिए जो है डेढ़ सौ नंबर का पेपर होगा, जिसमें कि फर्स्ट पेपर जो है जिसमें कि आपका जनरल इंग्लिश इंजीनियरिंग से होगा, जैसे कि आपका माइनिंग से है तो माइनिंग से 50 नंबर का पूछा जाएगा, और knowledge of specific discipline, right, एक पर्टिकुलर जो भी आपका डिप्लोमा में मेन सब्जेक्ट है उससे रिलेटेड, मतलब दोनों Technical ही पेपर होगा, सेक्शन ए सेक्शन बी। पहले में बेसिक पूछा जाएगा और बी सेक्शन में थोड़ा सा एडवांस पूछा जाएगा, और 50 नंबर का general knowledge, numerical ability, reasoning ability, general English ये पूछा जाएगा। अब देखिए दोस्तों इसमें और ट्रेडमैन जो है इसमें 50 नंबर जो है आपका, जैसे कि आपका फिटर से क्वेश्चन पूछा जाएगा, इलेक्ट्रीशियन, attendent इससे पूछा जाएगा, और 50 number general knowledge, numerical ability, reasoning ability and general English पूछा जाएगा। उसके बाद जब फर्स्ट राउंड हो जाएगा तो 3 गुना ज़्यादा कैंडिडेट को सिलेक्ट किया जाएगा फॉर सेकेंड राउंड, जिसमें कि आपका ट्रेड टेस्ट होगा। लाइक जैसे ग्रेजुएट ट्रेनी है, HR Finance इनसे तो नहीं होगा, बट जो Personal Secretary हैं या फिर Supervisor है तो उनके लिए टाइपिंग टेस्ट होगा। उसके बाद आपका ट्रेड टेस्ट होगा, जितने भी टेक्नीशियन हैं, राइट। तो ये होगा यहाँ पे पेपर फर्स्ट जो है आपका। यहाँ पे देखिए दोस्तों इसमें जो है आपका Finance में जो है उनके लिए भी रखा गया है, राइट। इसमें जो है आपका ट्रेड टेस्ट जिसमें पेपर वन पच्चीस टोटल जो है इसमें देखिए 25 और 23 मार्क्स, और इसमें 25 और 22 मार्क्स का होगा, और P two, P C four और पी सी फाइव मतलब जो HR and graduate trainee आपका जो उसके बाद Personal Secretary, Supervisor और डिप्लोमा ट्रेनी जो है उनके लिए 25-25 मार्क्स का होगा। पी थ्री और पी सिक्स जो टेक्नीशियन है उनके लिए भी यहाँ पे जो है रखा गया, आप देख सकते हैं इतने इतने मार्क्स का होगा स्किल टेस्ट, राइट। तो ये है। अब ट्रेड जो है आपका सेंटर जो है एग्जामिनेशन का मुंबई, तिरुवनंतपुरम एंड भुवनेश्वर में होगा रिटन टेस्ट। एंड जो आपका ट्रेड टेस्ट है, ट्रेडमैन टेस्ट का जो रिटन एग्जामिनेशन भुवनेश्वर में ही होगा सिर्फ, राइट। अब यहाँ पे देखिए फोर हंड्रेड रुपीज़ एप्लीकेशन फ़ी है सभी के लिए, S C, S T, disable and E S M candidate के लिए और वीमेन के लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं रखा गया है। आप अप्लाई करने के लिए W W dot I R E L dot co dot in पे जाके, करियर पे जाके जो है आप अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी डाउट आएगा तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं आपको रिस्पॉन्स करूँगा। हार्ड कॉपी नहीं भेजना है आपको और इसमें यही चीज़ें जो है आपको ऑनलाइन पे कीजिएगा एप्लीकेशन फ़ी और सारे पासपोर्ट साइज़ फोटोग्राफ या सारे डॉक्यूमेंट जैसे टेंथ का सर्टिफिकेट है जो बर्थ प्रूफ लगेगा, ITI certificate like diploma certificate, graduate certificate, ये सब चीज़ें आपको अपलोड करनी पड़ेंगी, सिग्नेचर अपलोड करना पड़ेगा। तो ये सब चीज़ें अगर आप रिजर्वेशन में हो तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट भी अपलोड करना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें आप अप्लाई करने से पहले रेडी रखिए, राइट। उसके बाद यहाँ पे आप जो है दस अक्टूबर तक अप्लाई कर पाएंगे। कोई भी डाउट होगा दोस्तों तो ज़रूर पूछें और वीडियो पसंद आए तो एक बार लाइक ज़रूर कर दें और दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें और ई education चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अभी जो स्क्रीन पे तीन Notification अभी आपको दिख रहा है इसको देखें और इसमें भी अप्लाई करें, राइट, ताकि आपको अपॉर्चुनिटी ज़्यादा मिले। एक से ज़्यादा ऑर्गेनाइजेशन में जगह अगर आप अप्लाई करोगे तो एटलीस्ट वन में आपका सिलेक्शन हो जाएगा, right. So good luck for your recruitment process, right, and please subscribe e education channel and join the Telegram as well. Thank you.